Hello everyone, welcome to Evolution classes. आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं फिनाइल कीटोन्यूरिया जेनेटिक डिजीज़ में हम लोग दो डिजीज़ इससे पहले कंप्लीट कर चुके हैं, एक सिकल सेल एनीमिया, दूसरी हीमोफीलिया। थर्ड जो डिजीज़ हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है phenylketonuria. Class twelfth chapter number four principle of inheritance का ये टॉपिक है जेनेटिक डिसऑर्डर्स का। ओके, तो हम लोगों ने मेंडेलियन डिसऑर्डर कंप्लीट दो किए हैं, थर्ड ये है फिनाइल कीटोन्यूरिया। ये एक ऑटोसोमल रेसेसिव डिजीज़ है। ऑटोसोमल रेसेसिव डिजीज़ मतलब इसका जो जीन है वो ऑटोसोम्स पर प्रेजेंट होगा। इसको इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म भी बोलते हैं। हमारी बॉडी में जितनी भी मेटाबॉलिक रिएक्शंस होती हैं उनमें एरर अगर आता है तो उसके लिए ही वर्ड यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है inborn error of metabolism. Okay, so इसको इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म बोला जाता है। ऑटोसोमल रेसेसिव डिजीज़ है। होता क्या है इसमें, एक्चुअल में हमारी बॉडी में एक एंजाइम होता है जिसका नाम होता है फिनाइल एलेनाइन। ये जो फिनाइल एलेनाइन हाइड्रोक्सिलेज नाम का जो एंजाइम है, ये एक अमीनो एसिड जिसका नाम है फिनाइल एलेनाइन, उसको टायरोसिन में बदलता है। ओके, तो फिनाइल कीटोन्यूरिया नाम की जो डिजीज़ है इसमें ये वाला जो एंजाइम है फिनाइल एलेनाइन हाइड्रोक्सिलेज, जिसको कि शॉर्ट में पी ए एच एंजाइम भी बोला जाता है, ये एंजाइम की कमी आ जाती है। इसका जो जीन होता है वो अफेक्ट हो जाता है और आपको लैक ऑफ एन एंजाइम देखने को मिलता है, मतलब इस एंजाइम की कमी आ जाती है जिसकी वजह से फिनाइल एलेनाइन टायरोसिन में नहीं बदल पाता है और फिनाइल एलेनाइन एक्यूमुलेट होने लग जाता है बॉडी में। धीरे धीरे इसके कुछ डेरिवेटिव्स बनने लग जाते हैं जिसकी वजह से मेंटल रिटार्डेशन या फिर किडनी भी अफेक्ट होती है। मेंटल रिटार्डेशन जैसी दिक्कत देखने को मिलेगी और किडनी भी अफेक्ट हो जाएगी। ओके, तो मतलब यहाँ पर इनबॉर्न एरर है। ये क्या है? ये इनबॉर्न एरर मेटाबॉलिज्म का देखने को मिल रहा है। तो नॉर्मल केसेस में क्या होता है, देखिए फिनाइल एलेनाइन जो है वो टायरोसिन में बदलेगा, किसकी मदद से? पी ए एच की मदद से। लेकिन फिनाइल कीटोन्यूरिया में ये जो पी ए एच एंजाइम है ये एब्सेंट होता है, जिसकी वजह से फिनाइल एलेनाइन वो जमने लग जाता है, एक्यूमुलेट होने लग जाता है और उसके बहुत सारे कुछ डेरिवेटिव्स बनने लग जाते हैं और जिस वजह से मेंटल रिटार्डेशन और किडनी फेलियर देखने को मिलता है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें।